हेलो दोस्तों दोस्तों दिल्ली और गुजरात के बीच में जो मैच खेला जाने वाला है उसकी ग्रैंड लीग की टीम्स के बारे में बात करने वाले हैं। ग्रैंड लीग के कुछ ऐसे डिफरेंशियल प्लेयर्स आपको बताऊंगा जो आज आपको ग्रैंड लीग में विन करवा सकते हैं। वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा दोस्तों। सेफ कैप्टन ग्रैंड लीग में हर कोई बनाने वाला है, जैसे कि हार्दिक पांड्या को बहुत से लोग कैप्टन बनाएंगे, शुभमन गिल को कैप्टन बनाएंगे, डेविड वार्नर को भी बहुत से लोग कैप्टन बताने वाले हैं। लेकिन इस, इस वीडियो में आपको ऐसे ऐसे प्लेयर बताने वाला हूँ जिनका पर्सनल सिलेक्शन केवल एक परसेंट है, लेकिन आज के मैच में ग्रैंड लीग में काफ़ी इंपॉर्टेंट पिक रह सकते हैं, जिनको आप कैप्टन बना के आराम से ग्रैंड लीग विन कर सकते हो। तो वीडियो के अंत तक पूरा बना रहिएगा, पूरा जरूर देखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट ये वीडियो रहने वाला है अगर आप ग्रैंड लीग खेल रहे हो तो। दोस्तों सबसे पहले विकेट कीपिंग सेक्शन में बात करें दोस्तों, यहाँ पर मैंने लाइनअप लिख रखी है कि क्या इनकी पॉसिबल इलेवन हो सकती है, उस अकॉर्डिंगली दोस्तों इन प्लेयरों को मैंने यहाँ पर जमा रखा है। तो यहाँ पर आप इनके लाइनअप देख सकते हो कि ये इनकी मोस्ट प्रोबेबली लाइनअप रह सकती है। यहाँ पर मैंने बारह प्लेयर्स दे रखे हैं दोस्तों, क्योंकि इंपैक्ट प्लेयर भी अब बढ़ चुके हैं, तो इंपैक्ट प्लेयर के रूप में एक किसी भी प्लेयर को ये इंक्लूड कर लेते हैं दोस्तों। तो इंपैक्ट प्लेयर के रूप में ललित यादव या फिर अमन खान आपको कोई भी एक आता हुआ दिख सकता है दोस्तों यहाँ पर से। इसके अलावा दोस्तों विकेट कीपिंग सेक्शन में देखोगे तो यहाँ पर रिद्धिमान शाह एकदम कॉमन पिक रहने वाले हैं, जिसको हर कोई लेके चलेगा। छियासी परसेंट लोगों ने टीम में इनको जगह दी हुई है। इसके अलावा दोस्तों अगर आप देखोगे लास्ट मैच में मैथ्यू वेड नहीं खेले थे और खेलने की पॉसिबिलिटी भी थोड़ी सी मुझे कम लग रही है, बट अगर ये खेलेंगे तो अच्छे पिक साबित हो सकते हैं। यहाँ पर रिद्धिमान शाह काफ़ी कॉमन पिक रहने वाले हैं, जिनको स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग में भी बहुत से लोग लेके बैठे हुए हैं। सरफराज खान की बात करूँ दोस्तों, ये काफ़ी ज़बरदस्त फॉर्म में चल रहा है। रिसेंटली अगर आपने इनकी परफॉर्मेंस देखी होगी तो इनकी परफॉर्मेंस काफ़ी ज़बरदस्त है। बस इनको लोगों ने कम इसलिए ले रखा है क्योंकि दोस्तों बैटिंग ऑर्डर नीचे है और रिद्धिमान शाह का बैटिंग ऑर्डर टॉप पे है, इस कारण से इनका पर्सनल सिलेक्शन काफ़ी ज़्यादा हाई है। लेकिन आपको एक चीज़ क्लियर कर दूँ, वेन्यू पे इनके रिकॉर्ड इतने अच्छे नहीं रहे हैं और सरफराज खान के भी इतने अच्छे पिक नहीं रहे। तो ग्रैंड लीग के हिसाब से अगर आप देख रहे हो तो दोस्तों सरफराज खान को आप प्रीफर कर सकते हो, केवल बाईस परसेंट लोगों ने ले रखा है। स्मॉल लीग में ज़रूर आप रिद्धिमान शाह को लीजिएगा, मैं भी अपनी टीम में इनको ही लूंगा, लेकिन grand league point of view से इस वीडियो में अपन बात करने वाले हैं, स्मॉल लीग की टीम नहीं डिस्कस कर रहे हैं दोस्तों। तो जीएल पॉइंट ऑफ व्यू से सरफराज खान काफ़ी इंपॉर्टेंट पिक आज के मैच में रह सकते हैं। दोनों प्लेयरों को कैप्टन बनाना थोड़ा सा रिस्की रहेगा, इसीलिए दोस्तों एज एन नॉर्मल प्लेयर आप सरफराज को प्रीफर कर सकते हो। ग्रैंड लीग में दोस्तों कुछ टीमों में आप रिद्धिमान शाह को ज़रूर कैप्टन ट्राई कर लेना, क्योंकि दोस्तों IPL में इनकी परफॉर्मेंस काफ़ी ज़बरदस्त रहती है और ओपन करने आते हैं तो अच्छी हिटिंग कर लेते हैं। लास्ट टेस्ट में बहुत बेहतरीन टच में भी ये दिखे थे। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, बैटिंग की बात करें तो यहाँ पर बैटिंग सेक्शन में गुजरात की तरफ से तीन प्लेयर्स आपको देखने को मिलेंगे। सबसे पहले आएंगे शुभमन गिल, डेविड डेविड मिलर और बी साई सुदर्शन। दोस्तों शुभमन गिल ओपन करेंगे, बी साई सुदर्शन वन डाउन आएंगे, केन विलियमसन की जगह पे खेल रहे हैं दोस्तों। केन विलियमसन सीरीज से बाहर हो चुके हैं IPL टूर्नामेंट से इनकी इंजरी के कारण। इसके बाद दोस्तों डेविड मिलर आपको खेलते हुए दिख जाएंगे आज के मैच में। तो यहाँ पर आपको ये चीज़ ध्यान रखना है, शुभमन गिल काफ़ी हाई परसेंट सिलेक्टेड है, कॉमन प्लेयर है बहुत ज़्यादा, जो कि हर किसी की टीम में आपको देखने को मिलेंगे।
यहाँ पर दोस्तों अपने पास प्लस पॉइंट ये है कि इनका जो वेन्यू रिकॉर्ड है इतना अच्छा नहीं है, सो इसका यूज़ कर सकते हैं। हालांकि फॉर्म ज़बरदस्त है, चलने की बहुत हाई पॉसिबिलिटी है, बट दोस्तों बैट्समैन है आउट हो सकते हैं, गलत शॉट पे आउट हो सकते हैं या फिर बॉल अच्छी है तो भी दोस्तों आउट हो सकते हैं। तो इसलिए आपको ध्यान रखना है, ग्रैंड लीग में आप इनको रिस्क ले सकते हो। पैंतीस का औसत हेड टू हेड में, बट वेन्यू पे कोई खास परफॉर्मेंस इनकी नहीं रही है। अगर ये फ्लॉप होते हैं तो मान के चलना तीस परसेंट लोगों के कैप्टन सीधे सीधे बाहर हो जाएंगे, तो ग्रैंड लीग में कॉम्पिटिशन सीधे सीधे तीस परसेंट कम हो जाएगा दोस्तों। इसके अलावा डेविड मिलर का रिकॉर्ड काफ़ी ज़बरदस्त है हेड टू हेड वेन्यू में, और अभी इनका पर्सनल सिलेक्शन सत्रह है, लेकिन दोस्तों जैसे ही पता पड़ेगा खेल रहे हैं प्लेइंग इलेवन में है तो इनका पर्सनल सिलेक्शन काफ़ी हाई हो जाएगा, मतलब चालीस पचास तक हो जाएगा और ये काफ़ी एक्सेलेंट पिक रहने वाले हैं आज के मैच में। एक और चीज़ आपको ध्यान में रखना है, जीएल में दोस्तों इस प्ले, ऐसे प्लेयरों को ज़रूर आपको लेना चाहिए जो कि नया आता है, ठीक है, जो पिछला मैच नहीं खेला है और इस मैच में खेलने आ रहा है, नया प्लेयर है, तो उसको आपको ग्रैंड लीग में ज़रूर ट्राई करना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट रहता है और अच्छी स्कोर करके जाता है मैक्सिमम टाइम, और बॉलर है तो अच्छे विकेट लेके जाता है maximum time. Sai Sudharsan good pick रहेंगे दोस्तों, अच्छे फॉर्म में दिखे, लास्ट मैच भी अच्छे शॉट खेले थे, हालांकि वेन्यू पे ठीक रिकॉर्ड रहे और हेड टू हेड नहीं खेले, तो एज एन आप इनको प्लेयर नॉर्मल पिक जीएल की टीमों में ट्राई कर सकते हो, केवल पाँच परसेंट का सिलेक्शन है, तो ये काफ़ी डिफरेंशियल पिक रहने वाले हैं बैटिंग सेक्शन में गुजरात की टीम की तरफ से। इसके अलावा दोस्तों डीसी की बैटिंग देखोगे तो यहाँ पर आपको ये चार प्लेयर दिखेंगे, जिसमें से तीन तो ओवरसीज है, एक पृथ्वी शाह अपने देश के ही प्लेयर हैं दोस्तों। यहाँ पर डेविड वार्नर और किसी का भी हेड टू हेड रिकॉर्ड आपको देखने को नहीं मिलेगा, रोमन पॉवेल का है बस। वेन्यू पे देखोगे तो यहाँ पर डेविड वार्नर का इकतीस का है, पृथ्वी शाह का छब्बीस का है, रिले रोसो का छाछठ का है और रोमन पॉवेल का नहीं है दोस्तों। यहाँ पर आपको एक चीज़ ध्यान रखना है, David Warner Miller sorry David Warner एकदम कॉमन पिक है, पंद्रह परसेंट लोगों ने ऑलरेडी इनको कैप्टन बना चुके हैं। Grand league point of view से इतने इंपॉर्टेंट पिक नहीं रहेंगे, आप इनको रिस्क ले सकते हो, काफ़ी कॉमन पिक है। बट और जीएल के हिसाब से दोस्तों पृथ्वी शाह काफ़ी इंपॉर्टेंट है, अच्छे पिक है, तेज़ी से खेलते हैं, रिसेंटली फॉर्म अच्छा चल रहा है। ग्रैंड लीग में आप इनको कैप्टन बना सकते हो, थोड़े से हिट एंड मिस टाइप के प्लेयर आप बोल सकते हो, क्योंकि तेज़ी से खेलने के चक्कर में ज़्यादा लंबी पारी नहीं खेल पाते IPL मैचेस में और जल्दी विकेट भी गंवा देते हैं। बट अगर टिक गए दोस्तों, लॉन्ग पारी खेल गए तो काफ़ी अच्छे स्कोरिंग भी ये कर सकते हैं और काफ़ी इंपॉर्टेंट क्रूशियल पिक साबित हो सकते हैं। तो grand league point of view से आप इनको लेके चल सकते हो, कैप्टन भी बना सकते हो। छप्पन परसेंट लोगों ने ही इनका सिलेक्शन किया है। रिले रोसो बैटिंग ऑर्डर थोड़ा सा नीचे रहता है, इसलिए कम लोगों ने लिया हुआ है और कैप्टन काफ़ी कम लोग बनाने वाले हैं इनको ग्रैंड लीग में, तो ये एक बेहतरीन ऑप्शन रहने वाले हैं जीएल में कैप्टनसी के लिए। एज ए नॉर्मल प्लेयर आप इनको ले सकते हो, अच्छे पिक है grand league point of view से दोस्तों। और रोमन पॉवेल की बात करूँ, इनका पर्सनल सिलेक्शन काफ़ी कम है दोस्तों, तो और अगर आपको डिफरेंशियल करना हो और थोड़ी सी रिस्क टीम बनानी हो तो ग्रैंड लीग के हिसाब से रोमन पॉवेल ज़्यादा बेटर ऑप्शन है दिल्ली की बैटिंग लाइनअप में दोस्तों। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर गुजरात की तरफ से अगर ऑलराउंडर सेक्शन में देखना है तो आज के मैच में आपको हो सकता है ओडिन स्मिथ खेलते हुए दिखे। अगर ये आते हैं तो काफ़ी ज़बरदस्त ऑप्शन रहेंगे कैप्टनसी के लिए दोस्तों। ग्रैंड लीग में एक्सीलेंट पिक है, बिल्कुल ट्राई करना। बैटिंग बॉलिंग दोनों में कंट्रीब्यूट करते हुए दिख सकते हैं। और जैसे कि मैंने आपको बताया, कोई अगर नया प्लेयर आता है तो उस प्लेयर को ज़रूर ग्रैंड लीग में ट्राई कर लेना। इसके अलावा दोस्तों विजय शंकर की बात करूँ, थोड़े से अच्छे ठीक प्लेयर रहेंगे, पर्सनल काफ़ी कम है, अगर परफॉर्म कर जाते हैं तो जीएल में एक अच्छे ऑप्शन अपने लिए रहेंगे। बट फिर भी दोस्तों मैक्सिमम टाइम परफॉर्म नहीं कर पाते हैं, सो ज़्यादा इन पर रिस्क मत लीजिएगा। एक आध दो टीमों में ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो, ऐसा नहीं कि डिफरेंशियल है तो हर टीम में लेके चलना है। एक आध दो टीम के लिए इन प्लेयरों को आप ट्राई कर सकते हो, जैसे तेवतिया, इनको भी एक आध दो जीएल टीम में ले सकते हो, सारी टीमों में नहीं लेना है। और ठीक प्लेयर रहते हैं ये grand league point of view से दोस्तों। परसेंट सिलेक्शन काफ़ी कम रहता है, अगर परफॉर्म कर जाते हैं तो रैंक ऊपर कर देते हैं, लेकिन परफॉर्म करने के चांसेस इनके काफ़ी कम बनते हैं दोस्तों। आ, हार्दिक पांड्या की बात करूँ, काफ़ी कॉमन पिक है, लेकिन दोस्तों ग्रैंड लीग में अगर आप सेफ जाना चाहो तो इनको अपनी टीम में ले सकते हो, क्योंकि दोस्तों कहीं ना कहीं से पॉइंट दिला ही देते हैं। बॉलिंग नहीं तो बैटिंग कहीं ना कहीं से ले ही जाते हैं। तो जीएल में आप इनको एज ए नॉर्मल प्लेयर अपनी टीमों में लेके चल सकते हो। हेड टू हेड में इनका सोलह विकेट है, अच्छी ठीक परफॉर्मेंस है बॉलिंग में, बैटिंग में ज़रूर ठीक इतने कुछ खास रिकॉर्ड नहीं रहे। और दोस्तों वेन्यू पे भी इनकी परफॉर्मेंस ठीक ठाक ही रही है, तो इसलिए मैंने आपको बताया कि जीएल में एज ए नॉर्मल प्लेयर लेके चल सकते हो, थोड़े बहुत पॉइंट दिला ही जाएंगे चालीस पचास के करीब, लेकिन ग्रैंड लीग के हिसाब से कैप्टन लायक ये प्लेयर नहीं है। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर दोस्तों डीसी के ऑलराउंडर सेक्शन में देखें तो यहाँ पर भी दोस्तों एक प्लेयर ऐसा है जो मुझे काफ़ी ज़बरदस्त लगा है, वो है मिचेल मार्श। इनको दोस्तों काफ़ी सारे लोगों ने अभी भी कैप्टन बना रखा है, आठ से दस परसेंट लोगों के ऑलरेडी टीम के कैप्टन है। लास्ट इसमें जीरो पे आउट है और जीरो वाला प्लेयर को ज़रूर कैप्टन ट्राई करा करो ग्रैंड लीग के हिसाब से दोस्तों। तो ये मेरे हिसाब से काफ़ी इंपॉर्टेंट पिक है, भले ही हाई परसेंट ऑफ सिलेक्टेड है और काफ़ी लोगों ने सिलेक्शन भी काफ़ी ज़्यादा और काफ़ी लोगों ने कैप्टन बना रखा है, लेकिन फिर भी दोस्तों इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे। तो ये एक ऐसा प्लेयर है जिसको आप कैप्टन बना सकते हो और ये ऐसा प्लेयर है दोस्तों जो अभी फॉर्म काफ़ी ज़बरदस्त चल रहा है, तो अच्छी बड़ी नॉक भी इनकी तरफ से आप एक्सपेक्ट कर सकते हो। शुभमन गिल काफ़ी high percent of selected player है, कैप्टनसी के लिए उनको तीस परसेंट लोगों ने कैप्टन प्रीफर कर रखा है, प्लस ओपन कर रहे हैं, परसेंट सिलेक्शन और भी हाई है दोस्तों उनका, तो उस कारण से मेरे हिसाब से ये मुझे एक ऐसे प्लेयर लगे जो कि थोड़े से डिफरेंशियल रहेंगे जिनको आप कैप्टन ट्राई कर सकते हो। ठीक है, अक्षर पटेल की बात करें दोस्तों, इनके रिकॉर्ड देख लो, अस्सी परसेंट लोगों ने इनको टीम में ले रखा है, अच्छे पिक रहेंगे क्योंकि विकेट ले जाते हैं, नहीं तो रन थोड़े बहुत कहीं ना कहीं से कर जाते हैं। तो जीएल टीमों में आप एज ए नॉर्मल प्लेयर अपनी टीमों में इनको लेकर चल सकते हो। ललित यादव थोड़े से एवरेज टाइप रहते हैं क्योंकि दोस्तों बैटिंग बॉलिंग का इतना चांस नहीं मिलता है, तो जीएल की एक आध दो टीमों में ट्राई कर सकते हो, कुछ इतने भी ज़्यादा अच्छे प्लेयर नहीं है दोस्तों। हालांकि अगर वेन्यू पे स्पिनरों को मदद मिलेगी तो ये विकेट लेके जा सकते हैं, अदरवाइज दोस्तों ठीक ठाक प्लेयर रहने वाले हैं। जीटी के बॉलर्स देखोगे दोस्तों, इनकी तरफ से मेरे को बॉलिंग लाइनअप काफ़ी ज़्यादा ज़बरदस्त दिखी है, क्योंकि इनकी बॉलिंग लाइनअप अगर आप देखोगे तो बहुत ही अच्छे अच्छे ऑप्शन आपको देखने को मिलेंगे। साथ ही साथ इन प्लेयरों का फॉर्म भी काफ़ी ज़बरदस्त चल रहा है। यहाँ पर ये पांचों प्लेयरों के रिकॉर्ड देख लो दोस्तों, काफ़ी बेहतरीन रिकॉर्ड रहे हैं। हालांकि रिकॉर्ड तो अच्छे नहीं रहे, लेकिन रिकॉर्ड तो ठीक है, लेकिन दोस्तों परफॉर्मेंस रिसेंटली काफ़ी ज़बरदस्त रही है। तो इनका बॉलिंग लाइनअप काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, मेरा सजेशन रहेगा कि आप इनके बॉलिंग लाइनअप को लेके एक ग्रैंड लीग की टीम ज़रूर क्रिएट करो, जिसमें इनके ये पांचों मेन बॉलर हो। साथ ही साथ दोस्तों सामने वाली टीम को आप कॉलेप्स कर दो, उनके जो मिडिल ऑर्डर के प्लेयर हैं उनको लेके अपनी टीम क्रिएट करना। तो ये कॉम्बिनेशन ग्रैंड लीग में ज़रूर ट्राई करना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है। यहाँ पर दोस्तों एक एक प्लेयर के बारे में बताया, राशिद खान कॉमन पिक है, लेकिन ग्रैंड लीग में आप इनको एज ए नॉर्मल प्लेयर लेके चल सकते हो अपनी टीम को थोड़ा सा सेफ बनाने के लिए। मोहम्मद शमी अठहत्तर परसेंट है, अच्छे पिक है, grand league point of view से आप इनको ले सकते हो, हेड में अच्छे रिकॉर्ड है, देत बॉलिंग करते ही ये इनके पास एक एडवांटेज रहता है। और राशिद खान के पास ये एडवांटेज है, विकेट तो ले ही जाते हैं। अगर टॉप ऑर्डर सामने वाली टीम का कॉलेप्स, अगर इनकी टीम का कॉलेप्स होता है तो दोस्तों ये थोड़ा बहुत स्कोरिंग भी कर जाते हैं, तो ये इनके पास एडवांटेज है। मोहम्मद शमी के पास डेथ बॉलिंग का एडवांटेज है। अलजारी जोसेफ का रिसेंट फॉर्म काफ़ी ज़बरदस्त चल रहा है, इंटरनेशनल टीम साउथ अफ्रीका को हराने में इनका काफ़ी बड़ा योगदान था, क्योंकि उस मैच में इन्होंने पाँच विकेट निकाले थे। लाइन लेंथ काफ़ी बढ़िया है, फॉर्म में भी चल रहे हैं, पर्सनल सिलेक्शन बहुत कम है, छियालीस परसेंट लोगों ने ही टीम में ले रखा है, इसलिए दोस्तों मैंने इनको एक्सीलेंट पिक बताया है और कैप्टन के रूप में आप इनको ज़रूर ट्राई करना आज के मैच में। जोशुआ लिटिल केवल नौ परसेंट लोगों ने टीम में ले रखा है, डेथ बॉलर है दोस्तों, लास्ट मैच में बीस ओवर इन्होंने डाला था, विकेट भी लेके गए थे ये, और काफ़ी इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे grand league point of view से, क्योंकि पर्सनल सिलेक्शन काफ़ी कम है जिस तरीके के ये बॉलर हैं। और इसके अलावा दोस्तों यश दयाल के बारे में बताऊँ, यश दयाल ने यश दयाल से दोस्तों लास्ट में केवल एक ओवर की गेंदबाजी कराई गई थी, ठीक प्लेयर रहेंगे, इतने कोई खास नहीं है, इनको आप इजीली ड्रॉप भी कर सकते हो ग्रैंड लीग की टीमों में, ठीक है। इसके अलावा आगे बढ़ते हैं दोस्तों, यहाँ पर कुछ और इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं। आर किशोर साई को अगर टीम मौका देती है तो इनको आप ट्राई कर सकते हो, क्योंकि स्पिनरों को अगर मदद मिलेगी तो हो सकता है यश दयाल की जगह पे आपको आर साई किशोर खेलते हुए दिख जाए। इनका इस वेन्यू पर रिकॉर्ड भी ठीक रहा है, एक्सीलेंट पिक रहेंगे, एक परसेंट से भी कम लोगों ने टीम में जगह दी हुई है, तो अगर ये मौका मिलता है इनको तो ज़रूर ट्राई कर लेना। राशिद खान एकमात्र स्पिनर है टीम के लिए अभी फिलहाल कंडीशन में अगर देखा जाए तो ये इनको एक सपोर्ट कर लेंगे दोस्तों। शिवम मावी के ठीक रिकॉर्ड है और ठीक ठाक प्लेयर रहेंगे, जेल में लेना चाहो तो आप ले सकते हो, वरना इजीली ड्रॉप भी कर सकते हो। इसके अलावा दोस्तों डीसी के बॉलर्स देखेंगे तो यहाँ पर भी प्लेयर्स काफ़ी अच्छे तगड़े हैं और अच्छे फॉर्म में भी चल रहे हैं। सबसे इंपॉर्टेंट जो प्लेयर मुझे आज लग रहा है, अगर मुकेश कुमार को फिर से मौका देती है टीम तो काफ़ी ज़बरदस्त एक्सीलेंट फॉर्म में चल रहा है। इनका अगर आपने रिसेंटली रिकॉर्ड देखा होगा तो इन्होंने दोस्तों काफ़ी सारे विकेट लेके गए हैं। लास्ट में विकेट लेस गए हैं तो इस कारण से पर्सनल सिलेक्शन और ज़्यादा कम इनका हो गया होगा। मेरे हिसाब से ग्रैंड लीग में इनको अब ज़रूर कैप्टन ग्रुप में ट्राई कर लेना एक आध टीम में दोस्तों। अगर मल्टीपल टीमों के साथ खेल रहे हो तो एक टीम में इनको कैप्टन बना के छोड़ दीजिएगा, बाकी टीमों में भले ही आप इनको मत रखिएगा, ठीक है। इसके अलावा एनरिक नॉर्थ से आएंगे तो काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकते हैं, क्योंकि जो प्लेयर बाद में आता है दोस्तों काफ़ी इंपैक्टफुल रहता है, तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना, एक्सीलेंट कैप्टन ऑप्शन रहेंगे। खलील अहमद का रिसेंट फॉर्म काफ़ी ज़्यादा ज़बरदस्त चल रहा है, अगर आपने रिसेंट फॉर्म पे ध्यान देते हो, रिसेंट फॉर्म देखा होगा तो चेतन साकरिया और खलील अहमद इन दोनों का परफॉर्मेंस काफ़ी ज़बरदस्त रहा है, तो मेरे हिसाब से ये दोनों का पर्सनल सिलेक्शन काफ़ी कम है, तो ये दोनों के दोनों कैप्टन के लिए बहुत ही अच्छे ऑप्शन रहने वाले हैं दोस्तों। कुलदीप यादव अच्छे पिक है कैप्टन, आप इनको भी ज़रूर ट्राई करना अगर स्पिनरों को वेन्यू पे मदद मिलती है। थोड़ी सी दोस्तों कॉमन वेन्यू बोल सकते हो, पेसर स्पिनर दोनों को यहाँ पर हेल्प मिलती है। उस कंडीशन में दोस्तों अगर ये अच्छी परफॉर्मेंस देते हैं तो बहुत ही अच्छे पिक रहने वाले हैं कैप्टनसी के लिए, मतलब sorry grand league point of view से, तो ध्यान रखना।
दोनों साइड के मैंने आपको बैटिंग बॉलिंग बताए हैं और आज के मैच में मुझे लग रहा है कि बॉलिंग टीम उन चल सकती है दोस्तों, क्योंकि पिछले जितने मैचेस गए हैं बैट्समैनों को सपोर्ट मिला है, तो बैट्समैनों के फेवर में बहुत से लोग टीम बनाने वाले हैं। लेकिन दोस्तों आपको एक चीज़ ध्यान रखना है, आप ग्रैंड लीग खेल रहे हो, मेगा जीएल टारगेट कर रहे हो दो करोड़ रुपए की, तो दोस्तों आपको थोड़ी रिस्क लेनी पड़ेगी। और बॉलर्स दोनों साइड से मुझे काफ़ी ज़बरदस्त दिख रहे हैं, तो आपको बॉलिंग फ्रेंडली टीम ज़रूर बनानी चाहिए आज के मैच में। अगर दस टीम बना रहे हो तो कम से कम दो या तीन टीम ऐसी ज़रूर होनी चाहिए जो कि पूरी बॉलिंग फ्रेंडली हो, बॉलर्स को कैप्टन वाइस कैप्टन रोटेट करते हुए आपको टीम बनानी चाहिए आज के मैच में। इसके अलावा दोस्तों कुछ और प्लेयर है, अगर इनको चांस मिलता है तो आप इनको भी ले सकते हो, ये भी थोड़े से ठीक प्लेयर रहेंगे ग्रैंड लीग के हिसाब से। यहाँ पर अमन खान एक्सेलेंट पिक नहीं है, इनको मैंने शायद थोड़ा सा अपडेट करना भूल गया हूँ, लेकिन ये तीन प्लेयर हैं जो कि खेलेंगे तो आप इनको ट्राई कर सकते हो। मुस्तफ़िकुर का लास्ट हेड टू हेड का रिकॉर्ड काफ़ी ज़बरदस्त रहा है, इन्होंने लास्ट हेड टू हेड में दो विकेट निकाले हैं, तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखना है, अगर आते हैं तो अच्छे पिक रहने वाले हैं। इसके अलावा दोस्तों टेलीग्राम चैनल से अगर आप नहीं जुड़े हो तो ज़रूर ज्वाइन कर लेना टेलीग्राम चैनल को फाइनल अपडेट्स के लिए। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक जरूर करना है, सब्सक्राइब कर लेना चैनल को, बेल आइकन जरूर प्रेस करना, नोटिफिकेशन आपको वीडियो के नहीं आते हैं तो। और कुबेरा ऐप में आप खेल सकते हो, अभी लीडर बोर्ड चल रहा है, यहाँ पर अच्छे अच्छे प्राइजेस मिलते हैं, ऑफर भी काफ़ी सारे मिलते रहते हैं। प्लस ड्यूओ मोड यहाँ पर मेरा फेवरेट रहता है। ड्यूओ मोड में दोस्तों एक प्लेयर को लेकर आप अपनी टीम बना सकते हो और अच्छा खासा विन कर सकते हो। दोस्तों आज के अगर आप ड्यूओ पिक देखोगे तो दो सेट दे रखे हैं, इनमें ये पाँच पाँच प्लेयर करके शॉर्ट प्लेयर्स दे रखे हैं। इनमें आपको जो भी सबसे बेस्ट लग रहा है उस पर एक प्लेयर को आप लेके अपनी टीम क्रिएट कर सकते हो। कैप्टन वाइस कैप्टन की कोई झंझट नहीं रहती है, केवल एक प्लेयर को लेकर टीम बना सकते हो और अच्छा विन कर सकते हो। जिस पे आपका हाई कॉन्फिडेंस है, जिसको लग रहा है कि आज ये चल सकता है, तो उसको अपनी टीम में पहले से ले लो, ताकि दोस्तों आपका ओपोनेंट उस प्लेयर को ना ले पाए, उसके पास बचे हुए बस चार ही ऑप्शन उसको मिले जिसमें से उसको पिक करना रहे। तो ये सबसे बेहतरीन ट्रिक है इस लीग को ज्वाइन करने का और इसमें अच्छा खासा विन करने का दोस्तों। तो डाउनलोड कर लेना, अगर डाउनलोड अभी तक नहीं करा हो तो टेलीग्राम चैनल से जरूर जुड़ जाना। लिंक जो है टेलीग्राम चैनल की वो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी दोस्तों, और इस ऐप की भी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगी। ऐप का नाम कुबेरा है।